हेलो फ्रेंड्स, मैं RAM THAKUR स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ultimate LAKSHYA innovative learning में। तो दोस्तों, जैसे फिजिक्स में हम लाइट कर रहे थे, आज लाइट का सेकेंड पार्ट करेंगे और साथ ही साथ जो है आज जो है मिरर को कंप्लीट कर देंगे और इसके बाद जो है कल से स्टार्ट हो जाएगा आपका, यानी नेक्स्ट कमिंग, कल तो नहीं, कल के बाद नेक्स्ट आपका कमिंग वीडियोस जो होगा इसका वो होगा, अ, लेंस के ऊपर। और दो दिन और लगेगा लाइट को कंप्लीट करने में। काफ़ी बड़ी चैप्टर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो देखिए, पहले तो मैं बता दूं, कल जो है कुछ बच्चों को डाउट आया था आपका इमेज में कि इमेज क्या होता है और रियल और वर्चुअल इमेज क्या है, और साथ ही साथ कुछ प्लेन मिरर में भी डाउट है। तो अभी पहले जो तो मिरर इमेज जैसा कि हम कर रहे थे और जो है उसमें लोगों को मिरर इमेज में कुछ प्रॉब्लम्स आई है और प्लेन मिरर का जो इमेज फॉर्मेशन है उसमें भी कुछ जो है कि प्लेन मिरर में आखिर कैसे काम होता है, कैसे पिक्चर मिरर बनता है, उसमें भी लोगों को प्रॉब्लम आई है कुछ। तो चलिए पहले उसको देखते हैं, फिर आज का जो है मिरर फार्मूला और मैग्नीफिकेशन देखेंगे। मिरर फार्मूला का क्या जो फार्मूला है, रूल है, वो देखेंगे और साथ ही साथ मैग्नीफिकेशन देखेंगे। ठीक है, तो अब शुरू करते हैं आज के टॉपिक से, जो है आपका इमेज। इमेज क्या है देखिए, इमेज का मतलब हुआ कि जब रिफ्लेक्टेड रे, परावर्तित किरण, ठीक है, जब जहाँ पे मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है, क्या अगर कोई रिफ्लेक्टेड इमेज, रिफ्लेक्टेड इमेज जो रिफ्लेक्ट हुई है वो कहीं पे मिलती हुई, जैसे दो अगर है और ये दोनों यहाँ पे मिलता हुआ मिल रहा है, या फिर ऐसा लग रहा है कि वो मिलेगा आगे जा कर के, आगे जा कर के वो मिलेगा, तो उसको क्या बोलते हैं, आपको इमेज बोलते हैं। परावर्तित किरण जहाँ पे मिलती है उस जगह जो, अ, बनता है, उसे उस जगह वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, उसको बोलते हैं आपको क्या, उसको बोलते हैं इमेज। जहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे मीट करे या अपीयर्स टू बी मीट, जहाँ लगे कि मिलने वाली है, उसको क्या बोलते हैं आपको, इमेज बोलते हैं। तो जहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे मिलती है उसको बोलते हैं, जहाँ पे मिलती है, जहाँ पे क्या होती है, जहाँ पे मिल जाती है उसको क्या बोलते हैं, इमेज जो है, कौन सा इमेज होता है, वो होता है रियल इमेज। ठीक है, और जहाँ पे अपीयर्स होता है, यानी लगता है कि मिलेगा, मिला नहीं है पर अपीयर्स टू बी मीट, ऐसा होता है कि मिल जाएगा, उसको क्या बोलते हैं, वर्चुअल इमेज। ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, वर्चुअल इमेज। अब देखिए मैं आपको दिखाऊं, ये समझ में आ गया। अब देखिए वो तो इसीलिए जो है, जो कट मतलब मिलता हुआ प्रतीत हो, अपियर्स टू इमिट, लेकिन मिला नहीं है, वो क्या है, वो तो वर्चुअल है, वो आगे जाके मिल सकती है, ठीक है, अभी नहीं मिली है, उसकी कुछ निश्चितता नहीं है, तो उसको जो है हम लोग क्या करते हैं, स्क्रीन पे नहीं ले सकते हैं। लेकिन रियल इमेज तो कटता हुआ कटता है जहाँ पे जहाँ पे मिलता है उसी को बोलते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है आपका, उस इमेज को जो है आप स्क्रीन पे ले सकते हैं, ठीक है। तो जो वर्चुअल होता है वो सीधा होता है और वस्तु से जो उसका इमेज है वो बड़ा भी होगा, ठीक है। अब चलते हैं मिरर की तरफ, ठीक है। तो देखिए मिरर का जो है वो क्या है आपको मैं बताता हूँ। ये आपका मिरर है सपोज़ कीजिए, ठीक है। तो इसमें ये जो है पॉलिश सरफेस होता है आपको पता है, और ये जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, ठीक है। तो अब देखिए एक बार फिर से, ये अगर मिरर है और ये कोई इमेज है तो उसका उसका जो होगा वो कैसे होगा, देखिए ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, मानते इस दोनों पॉइंट का जो है हमको निकालना है, ठीक है। इस दोनों पॉइंट का देखना है कैसे होता है। तो देखिए यहाँ से इमेज जाएगा और वो क्या, ये इधर इंसिडेंट हुआ, इधर ही तो रिफ्लेक्ट होगा, इधर ही तो रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। उसी तरह ये है, देखिए ये भी इधर से गया और वापस रिफ्लेक्ट होकर इधर आया। इसका एक इधर से अगर जाएगा तो ये एंगल जितना है उतना ही एंगल इधर, सॉरी ये नॉर्मल है, इसके अकॉर्डिंग जो है जितना ये होगा उतना ये होगा, इधर रिफ्लेक्टेड होगा। उसी तरह इसका भी जो है आपको इधर जाएगा और इधर रिफ्लेक्टेड होगा। तो देखिए क्या ये कहीं कटता हुआ आपको दिख रहा है, ये और ये कहीं कटेगा? नहीं कटेगा। ये और ये कहीं नहीं कटेगा, ये है इसका रिफ्लेक्टेड, ये कहीं नहीं कटेगा, ये और ये कहीं नहीं मिलेगा। लेकिन इसको अगर हम अपोजिट साइड लेके जाएँ तो, अगर अपोजिट साइड लेके जाएँ तो देखिए क्या होता है, ये अपोजिट साइड ले आए, इधर से लेके गए तो ये यहाँ पे कटा कटा। तो ये अगर ए है तो ये ए डैश है इसका इमेज। सिमिलरली उसी तरह यहाँ भी देख लीजिए आप, ये अगर इधर लेके बढ़ाएं इसको तो यहाँ आएगा और ये इधर गया तो आपका यहाँ कटेगा। तो ये क्या हो गया, बी डैश बी का वर्चुअल इमेज हुआ। तो ये क्या हो गया आपका A dash B dash, A B का क्या हो गया आपका इमेज हो गया। और ये कैसा इमेज होगा, वर्चुअल इमेज होगा। तो जैसा मैंने प्लेन मिरर का आपको बताया था कि वर्चुअल इमेज होता है, इरेक्ट होता है, सीधा होता है, ठीक है। और यह जो है जितना बड़ा वस्तु है उतना बड़ा ही इसका इमेज होता है, प्रतिबिंब होता है, है ना। तो ये है आपका प्लेन मिरर का कंसेप्ट। अच्छा, प्लेन मिरर में एक चीज़ मैंने आपको कल बताना भूल गया था, वो है मिरर इमेज जो है वह लेटरल इन्वर्स, क्या लेटरली इन्वर्स प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। लेकिन क्या है ये लेटरली इन्वर्स, जो आपका राइट है वो प्लेन मिरर में आपका लेफ्ट नज़र आएगा और जो लेफ्ट है वह क्या नज़र आएगा, राइट, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, लेटरल इन्वर्जन, ठीक है। तो ये लेटरल इन्वर्जन के प्रॉपर्टी को भी फॉलो करता है। समझ में आ गया। तो चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, जो है मिरर फार्मूला।
तो देखिए मिरर फार्मूला में आपको पता है जब भी मिरर होगा या कुछ भी होगा तो उसमें क्या होता है आपको, एक तो होगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, क्या होगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यानी मिरर से ऑब्जेक्ट जो है कितने दूरी पे है। दूसरा होगा इमेज डिस्टेंस, जो वस्तु जो है वो मिरर से, अगर ये मिरर है या ये कन्वेक्स कॉनकेव मिरर है, और तो यहाँ से जो है वस्तु इस मिरर से कितना दूर है और जो है ऑब्जेक्ट कितना और इमेज कितना दूर है, ठीक है। तो वो हुआ क्या, distance of object from the mirror, mirror से ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और मिरर से इमेज का डिस्टेंस। तो इमेज का डिस्टेंस को किससे डिनोट करते हैं, वी से, और ऑब्जेक्ट का किससे करते हैं, यू से। अच्छा, फोकल लेंथ मैंने आपको बताया था कि जो स्फेरिकल मिरर है वो किसी स्फेयर का पार्ट से लिया है। स्फेरिकल मिरर तो ऐसा होगा ना, इसी का तो कोई पार्ट लिया गया है, तो उसका तो सेंटर होगा ही और रेडियस होगा ही, ठीक है। तो ये रेडियस जो होता है इसी का हाफ जो है वो क्या होता है, फोकस होता है। क्या होता है, फोकस होता है। तो फोकस को किससे डिनोट करते हैं, एफ से, याद रहेगा। फोकल लेंथ को किससे डिनोट करते हैं, एफ से। तो अब देखिए, तो जो मिरर फार्मूला होता है ना, वो होता है वन बाई यू, यानी वन बाई यू बोले तो क्या, यू बोले तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, तो one by U plus one by V, V क्या, वी आपका हो गया इमेज डिस्टेंस, वह किसके बराबर होता है, यह बराबर होता है वन बाई एफ के, वन बाई फोकल लेंथ के, ठीक है। तो क्या बन के आ गया आपका mirror formula, one by U is plus one by V is equals to one by F. आई बात समझ में, जो यहाँ पे है, ठीक है। अच्छा, अब जो ये है ना, अब देखिए मिरर में जो है एक चीज़ बहुत ही ज़रूरी हो जब बन के आ जाता है, वो है साइन कन्वेंशन। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कि वी है, यू है और एफ है, इसका जो है आपका कुछ साइन होता है। वो साइन कहाँ से लेंगे, कैसे लेंगे, तो उसको क्या बोलते हैं, साइन कन्वेंशन। तो मिरर का जो साइन कन्वेंशन है वो मैं आज आपको यहाँ पे बताऊँगा। पहले मैग्नीफिकेशन कर लेते हैं, और मैग्नीफिकेशन करने के बाद जो है हम लोग साइन कन्वेंशन देखकर क्वेश्चन डिस्कस करके इसको जो है यहीं पे समाप्त करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले मैग्नीफिकेशन, आपका ये जो है ना, जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपको इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और फोकल लेंथ, इनका क्या करना होगा, साइन पता करना होगा। उसी को आपको क्या करना होगा, रखना होगा। अदरवाइज हम नहीं ना, मतलब उसमें जो है डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे ना। अगर कॉन्वेक्स हो, कॉनकेव हो, सब में एक जैसा ही हो जाएगा, तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि कॉनकेव में और कॉन्वेक्स में उल्टा उल्टा होता है। अगर कॉन्वेक्स में रियल बनता है उसमें वर्चुअल बनता है, सॉरी कॉनकेव में रियल बनता है तो कॉन्वेक्स में वर्चुअल बनता है, जैसा आपने देखा था last day mirror, mirror formation जो मैंने दिखाया था, ठीक है। तो इसलिए जो है साइन कन्वेंशन बहुत ज़रूरी है और वही डिफ्रेंशिएट करेगा कि कौन सा कौन सा मिरर है, ठीक है। तो अब देखिए चलते हैं मैग्नीफिकेशन फार्मूला की तरफ। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपको क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए मैग्नीफिकेशन से तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैग्नीफिकेशन मतलब मैग्नीफाइड से बना है मैग्नीफिकेशन, यानी कितना बड़ा है, यही ना फाइंड करते हैं, यही तो है मैग्नीफिकेशन, यानी एक तरह से RATIO हो गया ये। तो बस we understand what is magnification. देखिए it can be defined as the extent और to which the image appears bigger और smaller in comparison to object side. ये क्या है? यह वही बताता है कि इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट साइड से छोटा है या बड़ा है। मैंने अभी आपको बताया ना, मैग्नीफाइड है, इसका क्या मतलब हुआ कि पहले से ये बड़ा है, ठीक है, तो उसी से बना है मैग्नीफिकेशन। तो it is represent as the ratio of height of image to the ratio of height of object. Height of image, height of image, image का हाइट यानी एच से हाइट अगर लेते हैं तो H I by H O, यानी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का जो RATIO होता है उसको क्या बोलते हैं, मैग्नीफिकेशन। किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल एम से। किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल एम से, याद रखिएगा। और एच क्या, हाइट ऑफ इमेज, यहाँ पे एच और एच डैश लिया है, एक ही चीज़ हो गया। एच डैश जो है वो हाइट ऑफ इमेज हो गया और एच क्या हो गया, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हो गया। तो हम इसको एच आई और एच ओ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके इसको, सॉरी, यहाँ पे जो फॉर्मूला होगा वो H O by H I होगा, ऑब्जेक्ट बाय इमेज होता है, ठीक है। चलिए, ना ना इमेज बाय हाइट होता है, माफ़ कीजिएगा यहाँ थोड़ा सा गलती हो गया, इमेज बाय हाइट होता है, ठीक है, इमेज बाय ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसलिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, एच बाई एच डैश। अच्छा अब देखिए, H dash is the image height and H is the height of object, ठीक है। तो ठीक है, अब मैग्नीफिकेशन का एक और फॉर्मूला होता है, वो होता है M is equals to minus V by U. क्या होता है, minus V by U. V क्या है, इमेज डिस्टेंस, यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो इसका भी जो RATIO होता है वो क्या होता है आपका, वो भी क्या होता है आपका, मैग्नीफिकेशन होता है। यहाँ जो है ये एच डैश बाई एच होगा, ठीक है, थोड़ा सा गलती है, जो मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड करूँगा उसमें इसको ठीक करके दे दूँगा, ठीक है। तो पहले क्या होता है, हाइट ऑफ द इमेज, उसके बाद क्या होता है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट नीचे आता है, ठीक है। Height of image by height of object, जो पहले लिखा था वही सही है। और इसके साथ साथ जो है M is equals to minus V by U है, तो याद रखिएगा इसको, height of image by height of object जो RATIO है वही मैग्नीफिकेशन या है, या distance of object by distance of image, वही क्या है इसका मैग्नीफिकेशन। इस तरह से जो है मैग्नीफिकेशन हम लोग फाइंड करते हैं, क्वेश्चंस आते हैं इससे, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखिए यहाँ भी है minus V by U, H by H dash, तो इसका क्या साइन होगा, इसमें जो न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो आपको साइन देना होगा, क्या साइन देंगे ये तो हमें पता नहीं। तो देखिए इसके कुछ रूल्स हैं, जो रूल्स हम अभी यहाँ पे देखेंगे। चलिए उसको बोलते हैं आप लोग साइन कन्वेंशन। क्या बोलते हैं, साइन कन्वेंशन, यानी ये वो रूल है जिसके तहत हम जो है डिफरेंट पैरामीटर्स जो है लाइट के, मिरर के, उस पैरामीटर्स का जो है सिम, अ, साइन, सिंबल नहीं, साइन को जो है हम लोग डिसाइड करते हैं। देखिए ये आपका कौन सा मिरर है, कॉनकेव, ये आपका कॉन्वेक्स, ठीक है। तो इसमें जो हम लोग करते हैं ये देखिए, अगर Direction of object in sorry जो हमारा डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे होता है, इंसिडेंट रे मतलब जो लाइट रे मिरर पे जा रही है ये, तो इस साइड में जो भी ऑब्जेक्ट होगा जो इंसिडेंट रे के तरह साइड में इंसिडेंट रे के तरह होगा, यानी इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जा रहा होगा, उसको हमेशा लेंगे पॉजिटिव। और जो नेगेटिव जा रहा होगा, यानी इंसिडेंट रे इधर जा रहा है और हम इधर किसी चीज़ को ले रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, वो हो जाएगा नेगेटिव। तो इसलिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस या इमेज डिस्टेंस इसमें क्या होगा, दोनों ही नेगेटिव होगा, क्योंकि दोनों इधर साइड में, इस साइड में है, ठीक है। चलिए, वहीं जब आप देखेंगे कॉन्वेक्स में तो उसका क्या होता है, इसी साइड बनता है ना ऑब्जेक्ट, वर्चुअल ऑब्जेक्ट बनता है और इस साइड बनता है, और इंसिडेंट रे भी इस साइड जा रही है, तो उसमें क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट तो इसका नेगेटिव ही होगा क्योंकि इधर जा रहा है हमारा इंसिडेंट रे और ऑब्जेक्ट इधर है अपोजिट साइड में, तो वो क्या होगा, नेगेटिव होगा, लेकिन इसका इमेज क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस तरह से लेते हैं। अच्छा, अब एच का जो सिंबल है, वी और यू का सिंबल आपको पता चल गया, और एफ आपका क्या होगा, ईच केस में नेगेटिव ही होगा क्योंकि वो इसी साइड है, इसका भी और इसका इधर भी हो सकता, इधर भी है, इधर भी है, तो इसका क्या होता है, पॉजिटिव होता है। एफ क्या होता है इसका, पॉजिटिव होता है, ठीक है, और इसका एफ क्या होता है आपका, नेगेटिव होता है। चलिए, तो अब देखिए कि ये तो हो गया आपका वी और यू का साइन कन्वेंशन। अब एच का देखिए, एच मतलब हाइट ऑफ द इमेज, तो हाइट ऑफ द इमेज अगर प्रिंसिपल एक्सिस जो होता है इसके ऊपर कोई इमेज बन रहा है तो ये ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन हुआ, तो ये हमेशा पॉजिटिव लेंगे, और जो नीचे बन रहा होगा इमेज, कभी इसका तो इमेज ज़्यादातर नीचे ही बनता है, तो उसको क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे, क्योंकि उसका हाइट जो है डाउनवर्ड है। वही कॉन्वेक्स के मिरर का बात करें तो ऑब्जेक्ट जो है सीधा होता है और प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही होता है, तो इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है, निगेटिव पर, और सॉरी ऑब्जेक्ट हाइट क्या होता है, पॉजिटिव, क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन है, और ये भी आपका क्या है, अपवर्ड डायरेक्शन में इमेज, तो इसका ये भी पॉजिटिव है। ध्यान रहेगा, इसको ध्यान में रखना है कि वी और यू का क्या इमेज है। इसको आप फिर से एक बार देखेंगे, बार बार पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, और क्वेश्चन में जब आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आज मैं दो क्वेश्चंस आपको बता दूं, एक दो क्वेश्चंस देख लेते हैं, उसके बाद बाद में तो मैं इसके आपको सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा ही जो प्रीवियस ईयर्स के होते हैं और जो भी इम्पोर्टेंट है। चलिए देखते हैं। Suppose height of object is three centimetre, height of object बोले तो क्या एच, एच कितना है, थ्री सेंटीमीटर। चलिए हाइट ऑफ इमेज मतलब एच डैश या एच आई, वो कितना है, बारह सेंटीमीटर। मैग्निफिकेशन क्या होगा, एम इज इक्वल्स टू क्या होगा आपका, एच डैश यानी height of image by height of object, ठीक है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होगा। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है, थ्री, और हाइट ऑफ इमेज क्या है, ट्वेल्व, तो मैग्नीफिकेशन क्या हो गया, मैग्नीफिकेशन क्या हो गया, फोर हो गया। देखिए यहाँ पे हमको नहीं दिया हुआ है कि कौन सा मिरर है क्या है, तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा दिया हुआ है उसी को हम लेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये होता है इस तरह से मैग्नीफिकेशन आपको निकालने के लिए बहुत सारा फॉर्मूला देगा। अब एक, अब एक क्वेश्चन करते हैं जो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इसमें वी, यू और एच तीनों में ही आपको पता चलेगा कि कैसे इसको लेकर के हम लोग अप्रोच करते हैं जब क्वेश्चंस आती है। तो देखिए एक कॉन्केव मिरर, अब यहाँ पे बता दिया, स्पेसिफाई कर दिया कि मिरर कौन सा है, कॉन्केव मिरर है, ठीक है। Produce three times magnified real image, three times magnified. देखिए पहला क्लू क्या है कि थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड, यानी आपका क्या दे दिया है, मैग्नीफिकेशन दे दिया है, ठीक है। और क्या दिया है, रियल इमेज बना रहा है, यानी रियल है तो ये क्या होगा, इन्वर्टेड है, ठीक है। वो या ये तो अपने आप समझ में आ रहा है आपको। चलिए देखते हैं आप जो क्लू दिया है उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Place that ten centimetre in front of it, अगर ये इसका पोल है तो टेन सेंटीमीटर, यानी ये टेन सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे जो है ऑब्जेक्ट प्लेस किया हुआ है, यानी आपका जो ऑब्जेक्ट का क्या होता है, यू, तो यू क्या है यहाँ पे, नेगेटिव होगा, यू क्या होगा, नेगेटिव होगा, इसलिए देखिए हमने लिखा है object distance U is negative. अभी आपको बताया इंसिडेंट रे इधर है, अगर इधर कोई ऑब्जेक्ट रहेगा तो इधर कुछ भी चीज़ हम लेंगे तो उसका साइन नेगेटिव होगा, तो इसलिए टेन को हमने नेगेटिव लिया। अब क्या है इसमें पूछ रहा है कि हमारा जो है इमेज कहाँ होगा, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास एम दिया हुआ है और यू दिया हुआ है, ठीक है। तो हमने मैग्नीफिकेशन का और मान लेते हैं इमेज डिस्टेंस क्या है, वी है, मान लेते हैं इमेज डिस्टेंस भी है। ध्यान से समझिए, कॉन्केव मिरर है, ठीक है, क्या है आपका कॉन्केव मिरर, इसमें आपका दे दिया है मैग्नीफिकेशन, यह है कॉन्केव मिरर, मैग्नीफिकेशन जो है वो थ्री टाइम्स है, तो वो जो होता है ना इस केस में जो आपका थ्री टाइम्स दिया हुआ है, तो ये हमेशा थ्री जितना भी टाइम्स अगर आपको दे देना तो समझ लीजिए वो टाइम्स है तो वो क्या है, मैग्नीफिकेशन है, ये अंडरस्टैंडेबल है। कैसे, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अगर मान लीजिए बोल रहा है कि थ्री टाइम्स है, क्या, हाइट ऑफ इमेज, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है आपका, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट यही हुआ ना, थ्री इंटू एच आई, यही तो हुआ, sorry three into H O ही तो एच आई हुआ, तो एच ओ को नीचे ले आए तो थ्री ही बचा ना। तो इस कंसेप्ट से जो है समझ लीजिए कि वो जो जितना टाइम्स दिया हो वह क्या हो जाएगा आपका, मैग्नीफिकेशन होगा। तो मैग्नीफिकेशन दिया हुआ है, यू दिया हुआ है, वी हमने जो इमेज डिस्टेंस है उसको हमने क्या माना है, वी। तो हमने एक फॉर्मूला थोड़ी देर पहले किया था, मैग्नीफिकेशन ऑफ द मिरर क्या होगा, minus V by U. तो माइनस वी को माइनस we ही रहने दिए, यू के जगह माइनस टेन डाल दिया साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग, माइनस माइनस आपका कैंसिल आउट हो गया, बचा we by ten, ठीक है। तो we by ten बचा, we by ten जो हुआ is equals to minus three हुआ, तो minus v is equals to क्या हुआ थर्टी, तो v is equals to क्या हुआ माइनस थर्टी। माइनस थर्टी का क्या मतलब हुआ आप बताइए। ये अगर मिरर है, यहाँ ऑब्जेक्ट है, ये निगेटिव में है तो और ये माइनस में आया है आपका इमेज भी, तो इमेज माइनस में आने का क्या मतलब हुआ, इमेज माइनस में आने का क्या मतलब हुआ कि इमेज इसी डायरेक्शन में है, तो यहाँ टेन से पे है तो ये कितना पे है थर्टी पे है, यानी यहाँ कहीं बनेगा, ठीक है। तो ये और ये वस्तु से जो है मतलब वस्तु से कितना तीन गुना बनेगा क्योंकि मैग्नीफिकेशन थ्री है, तो इसका क्या हो जाएगा, मिरर का इमेज जो है कहाँ पे लोकेटेड है थर्टी सेंटीमीटर। आ गया आपको इमेज का पोजीशन। तो इस तरह जो है हम लोग फाइंड करते हैं मिरर का, आपको मिरर फार्मूला और मैग्नीफिकेशन के बीच का जो है ये मैंने आपको बताया कैसे कैसे होता है। अब जो मिरर फार्मूला से रिलेटेड है उसमें आपको किस टाइप का क्वेश्चन आता है कि आपको मान लीजिए वी दिया हो और एफ दिया हो, you find करना हो, you find करना हो और मैग्नीफिकेशन फाइंड करना हो, तो यही तीनों से रिलेटेड जो है आपका जो भी प्रॉब्लम्स आएगा वो मिरर फार्मूला से सॉल्व होगा, जो क्या है आपका one by F is equals to one by V minus one by U. तो दोस्तों ये तो था मिरर सारा। अब मिरर के बाद जो आपका होगा वो आएगा लेंस। लेंस को करेंगे, लेंस के इस लेंस में भी दो टाइप के लेंस होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस, कॉनकेव लेंस। उसका भी उसी तरह मिरर इमेज होगा, उसी तरह लेंस फार्मूला होगा और सेम मैग्नीफिकेशन होगा। तो वो करने के बाद जो है हमारे पास बचेंगे कुछ एप्लीकेशंस लाइट के, जैसे कि अगर आप किसी कॉइन को किसी बकेट में डालेंगे तो आपको उठता हुआ प्रतीत होगा, मतलब थोड़ा सतह से ऊपर आता हुआ प्रतीत होगा, तो वो क्या है, किस उस वो किस लिए होता है, तो ये सब थोड़ा सा देखेंगे, थोड़ा और उसका प्रॉपर्टीज़ देखेंगे। उसके बाद जो है लाइट का क्वेश्चन सीरीज़ करेंगे, मतलब different different types of questions जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और जो पूछ सकते हैं, यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको भी देखेंगे। सुबह में आपकी मैथ की क्लास चल ही रही है, फिजिक्स आपका लाइट और दो दिन में कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जो है फिजिक्स का अगला चैप्टर करेंगे और जल्दी ही जो है जीएस के बाकी सब्जेक्ट भी आ जाएंगे। तब तक के लिए बने रहे यूट्यूब चैनल पे, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you very much.